Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को sweater design बता रही हूँ। बहुत प्यारा डिज़ाइन है और इस डिज़ाइन को आप gents sweater, ladies sweater, cardigan, jacket, baby sweater, shawl में, कैप में, इसको आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड, वीडियो को आप लोग पूरा देखना, स्किप नहीं करना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना। तो चलिए बताती हूँ डिज़ाइन कैसे बना है और कितने फंदे में। इसमें देखो हमने बीस फंदा लिया है, चार फंदा इधर, चार फंदा इधर और छः फंदा उल्टा, छः फंदा सीधा करके लेंगे डिज़ाइन के लिए। तो फर्स्ट वाला फंदा हम पहले स्लिप कर लेंगे। अब इसके बाद तीन फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, छः फंदा उल्टा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, धागा पीछे, छः फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अभी छः फंदा हो गया। अब धागा आगे, ये तीन फंदा उल्टा, लास्ट में एक फंदा सीधा। अब उल्टे तरफ से जो फंदा जैसे दिखेगा ना वैसे बनाना है। अब ये तीन फंदा हम सीधा बनाएंगे। तो बॉर्डर बनाने के बाद पहले हमें दो सिलाई ऐसे बनाना है। देखो छः फंदा ये उल्टा बनाएंगे, सीधे तरफ से जो फंदा उल्टा है उसको हमें उल्टे तरफ से सीधा। अब ये छः फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे, और ये चार फंदा उल्टा बनाएंगे। अब देखो ये दो सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई बॉर्डर के बाद। अब यहाँ ध्यान से देखना कैसे बनाएंगे। ये तीन फंदा हमने सीधा बनाया, अब एक फंदा सीधा ना इसको हमें बीच में लाना है। ये तीन फंदा हम आगे लाएंगे और ऐसे पीछे की साइड से लाएंगे और ये फंदा ये सीधा आगे साइड से बीच में लाएंगे इसको, देखो ऐसे। अब धागा आगे करेंगे, इसको हम उल्टा बनाएंगे। एक, दो और ये तीन। धागा पीछे एक फंदा ये सीधा बनाएंगे और फिर से देखो ये सीधा फंदा हम आगे लाएंगे, बीच में लाएंगे, ये तीन फंदा इधर लाएंगे यहाँ से।
देखो ये तीन फंदा पहले लेंगे पीछे की साइड से, इसको हम आगे से लेंगे और फंदा थोड़ा ढीला रखना, तभी आगे से अच्छा बनेगा, ज़्यादा टाइट नहीं होगा। और इसको सीधा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, फिर ये तीन फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे। अब चार फंदा सीधा बनाएंगे। अब ये एक फंदा सीधा है ना, इसको हमें यहाँ लाना है। ये तीन फंदा है, देखो पीछे की साइड से बीच में ले आएंगे और इसको आगे से साइड में ले जाएंगे। अब धागा आगे करेंगे, इसको हम उल्टा बनाएंगे। एक, दो, तीन। अब ये फंदा हम सीधा बनाएंगे, लास्ट वाला सीधा। अब देखो उल्टा साइड से सीधा फंदा तो सीधा बनाएंगे, उल्टा फंदा है तो उल्टा बनाएंगे। तो कंप्लीट करके आगे फिर बताती हूँ। अब देखो ये सीधा साइड है, उल्टा साइड कंप्लीट करके अब हम यहाँ दो फंदा सीधा बनाएंगे। अब ये फंदा सीधा फिर से हमें बीच में लाना है। देखो इसको ऐसे लेंगे और इस वाले फंदे को हम बीच में लाएंगे। तो हमें सीधे साइड से इसी तरीके से और तीन बार बनाना है। ये तीन फंदा उल्टा, उल्टा फंदा को हम उल्टा ही बनाएंगे। और देखो ये सीधा हो गया। और फिर से ये तीन फंदा हमें बीच में लाना है, इस वाले फंदे को हमें आगे लेना है। इसको हम सीधा बनाएंगे और धागा आगे, ये तीन फंदा उल्टा। अब दो फंदा सीधा बनाएंगे बीच में। फिर से इस वाले फंदे को हमें यहाँ लाना, देखो फिर ये तीन फंदा लेंगे यहाँ से और इस वाले फंदे को आगे की साइड से ले आएंगे साइड में। अब इसको हम उल्टा बनाएंगे। अब ये सीधा फंदा बनाएंगे।
उल्टे तरफ से जो फंदा जैसे दिखेगा हमें उसी तरह से बनाना है। उल्टा फंदा तो उल्टा बनाएंगे और सीधा फंदा है तो सीधा बनाएंगे। बना के फिर मैं बताती हूँ आगे। अब देखो सीधा साइड फिर से आ गए। अब यहाँ एक फंदा बनाएंगे हम सीधा। अब ये एक फंदा हमें फिर से बीच में लाना है और ये तीन फंदे को हम उल्टा आगे लाएंगे। अब इसको बीच में लाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, इसको हम उल्टा बनाएंगे। तो उल्टा फंदा हमें उल्टा बनाना है, सीधा फंदा हमें सीधा बनाना है। हमें केवल फंदे को पलटना है। अब देखो ये सीधा है तो इसको हम सीधा बनाएंगे। अब ये छः हो जाएगा हमारा, दो तीन चार और ये पाँच, फिर से एक बनाएंगे तो छः हो जाएगा। अब देखो ये तीन फंदा ले लेंगे और इसको हम आगे ले आएंगे। तो देखो ये हमारा सीधा छः फंदा हो गया। और ये तीन फंदा उल्टा, तीन फंदा उल्टा, धागा हमारा इधर ही रहेगा। अब ये तीन फंदा हम बीच में लाएंगे उल्टा फंदा। देखो अब इस वाले फंदे को हम साइड में ले जाएंगे। अब ये छः फंदा उल्टा हो गया। इसके ऊपर आ गया ना ये। अब देखो ये फंदा उल्टा, अब ये छः फंदा उल्टा हो गया। अब इसको हम सीधा बनाएंगे। अब उल्टे तरफ से ना फिर से जो फंदा हमारा जैसे है वैसे बनाएंगे। फर्स्ट में चार फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब छः फंदा सीधा हो गया, इसको हम सीधा बनाएंगे। जो सीधा तरफ से उल्टा फंदा है छः फंदा, उसके हमें उल्टे तरफ से सीधा बनाना है छः फंदा। अब ये छः फंदा हमें उल्टा बनाना है। एक दो तीन चार पाँच और ये छः, ये चार फंदा सीधा।
और देखो ये सीधा साइड है ना, अब हमें दो सिलाई उल्टा, दो सिलाई सीधा, दोनों तरफ से चार सिलाई मिला के हमें सिंपल बनाना है। जो फंदा हमारा जैसे है ना वैसे बनाना है, उल्टा फंदा उल्टा, सीधा फंदा सीधा, ऐसे हम चार सिलाई इसको कंप्लीट करेंगे। दो सिलाई हो गया, अभी हमें दो सिलाई और बनाना है। और ऐसे देखो केवल सिंपल बनाना है। तो सेम इसी तरीके से हम उल्टे तरफ भी बनाएंगे, जो फंदा हमारा जैसे दिखेगा हमें वैसे ही बनाना है। उल्टा साइड से भी कंप्लीट करके फिर मैं आगे आपको बताती हूँ। अभी ये देखो सीधा साइड है, यहाँ चार सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई और फिर से यही चीज़ हमें सेम यहाँ बनाना है। देखो फर्स्ट वाला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब ये तीन फंदा पहले बुनाई नहीं करना है, ये सीधा फंदा हमें आगे लाना है। जब हमारे छः फंदा हो जाएगा ना तब हमें इसी, इसी तरीके से बनाना है। अब इसको हम सीधा बना लेंगे। देखो धागा आगे, अब ये तीन फंदा हम उल्टा बनाएंगे। और धागा पीछे करेंगे, चार फंदा सीधा बनाएंगे। अब ये सीधा फंदा हमारा घट रहा है और छः फंदा ये जो उल्टा है ना ये इतना ही रहेगा। अब देखो तीन फंदा हम ले लेंगे इसमें से और ये एक फंदा सीधा वाला हम बीच में लाएंगे। अब इसको हम उल्टा बनाएंगे। धागा पीछे, अब ये सीधा फंदा है तो इसको हम सीधा बनाएंगे। अब ये तीन फंदा हमें देखो यहाँ लाना है बीच में और एक फंदा सीधा हम इधर ले आएंगे। तीन फंदा उल्टा, अब ये तीन फंदा सीधा। तो देखो यही चीज़ हमें सीधे तरफ से तीन बार करना है और उल्टे तरफ से जो फंदा हमारा जैसे रहेगा उसी तरीके से हमें बनाना है। जैसे हमने यहाँ बनाया एक दो तीन, अब यहाँ एक बना लिया, इसके बाद दो फिर तीन, फिर जब यहाँ छः फंदा सीधा आ जाएगा तो फिर चार सिलाई बना करके फिर हमें फंदे को यहाँ से यहाँ पलटना है। तो डिज़ाइन हमारी इसी तरीके से बनेगी और हमने बना के रखा हुआ है। इसमें देखो डिज़ाइन हमने कंप्लीट किया है।
एक दो तीन यहाँ से, फिर इसके बाद चार सिलाई, फिर यहाँ जब हम पलटेंगे तो फिर एक दो तीन, तो ऐसे हमने बारह सिलाई इसमें तैयार किया है और बारह सिलाई के डिजाइन है, दो सिलाई एक्स्ट्रा बना हुआ है। और बनाने के बाद डिज़ाइन इसी तरीके से लगेगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।